हमने अपने लास्ट टॉपिक में ohm's law को सीखा, उसमें हमने देखा कि वोल्टेज का करंट के साथ क्या रिलेशन है। हमने देखा कि इनका डायरेक्ट रिलेशन था और इनके डायरेक्ट रिलेशन की वजह से हमारे पास रेजिस्टेंस हमने इसको फाइंड किया था और इसकी हमने स्लोप के जरिए रेजिस्टेंस को देखा कि कैसे राइज ओवर रन आता है और हमने इसकी रेजिस्टेंस को फाइंड कर लिया। अब हम इसको थोड़ा सा डिटेल में और देखते हैं कि रेजिस्टेंस, Electrical Resistance कंपोनेंट्स में कैसी होती है और इसके अलावा Resistivity हमारे पास क्या है। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपना नेक्स्ट टॉपिक जो क्या है Electrical Resistance। सबसे पहले मैं आपको रेजिस्टेंस को डिफाइन करना हमने लास्ट टॉपिक में भी सीखा था, आइए इसको भी, भी दे-, देखते हैं कि the property of a substance which offers opposition to the flow of current through it is called its resistance. हमारे पास जो एक सर्किट में अपोजिशन ऑफर हो रही होती है वो हमारे पास रेजिस्टेंस कहलाती है, ठीक है। और रेजिस्टेंस को हम बेसिकली डिनोट करते हैं कैपिटल आर से और इसको मेजर किया जाता है इन टर्म्स ऑफ ओहम्स। और ओहम को हमने याद है कि हमने ओहम को कैसे डिफाइन किया था कि अगर हम एक सर्किट के ऊपर एक पोट-, एक वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस दें और उसके अंदर जो नंबर ऑफ चार्जेस हैं या जो हमारे पास उसके अंदर करंट जनरेट हो रहा है वन एम्पेयर का हो, तो उस टाइम जो हमारे पास सर्किट की रेजिस्टेंस होगी वो वन ओहम के इक्विवेलेंट होगी, ठीक है जी। अब हम देखने लगे हैं कि कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो इस रेजिस्टेंस को अफेक्ट कर रहे होते हैं। तो आपको ये चीज़ सबसे पहले याद होगी कि हमारे पास जो रेजिस्टेंस है वो लेंथ के बढ़ाने से इंक्रीज होती है, यानी कि अगर हम किसी कंडक्टर का या किसी भी सरफेस की लेंथ को इंक्रीज कर दें तो उसकी रेजिस्टेंस इंक्रीज कर जाएगी। अब और इसके अलावा जो हमारे पास रेजिस्टेंस का एरिया के साथ इनवर्स रिलेशन है कि अगर हम किसी सरफेस का या कंडक्टर का cross sectional area बढ़ा दें तो उसकी रेजिस्टेंस भी हमारे पास कम हो जाएगी। और अगर मैं इन इक्वेशन नंबर वन को और इक्वेशन नंबर टू को आपस में कंबाइन करूं तो मेरे पास R is directly proportional to L over A आएगा। अब R is directly proportional to L over A का मतलब ये है कि अगर मैं यहाँ से प्रोपोर्शनैलिटी को हटाऊंगा तो कोई कांस्टेंट आएगा and that constant is called resistivity. ये हमारे पास स्पेसिफिक रेजिस्टेंस या फिर Resistivity कहलाती है। और इसको हम आगे अपने इस टॉपिक में डिफाइन करते हैं कि बेसिकली है क्या कि अगर हमारे पास Resistivity जो होती है वो कैसे हम एक सरफेस की निकालते होते हैं। अगर हमारे पास एक सरफेस हो वन मीटर की और उसका जो एरिया हो वन मीटर स्क्वायर हो, तब हमारे पास जो Resistivity है उसको हम मेजर करेंगे in terms of ohm metre. तो देखिए अगर आपने यहाँ पे Resistivity को अगर फाइंड करना हो तो यहाँ से अगर मैं इस Resistivity को फाइंड करना चाहूँ तो Resistivity किस चीज़ के इक्वल होगी, ये एरिया जो है आर के साथ जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, आर इंटू ए, और ये एल जो यहाँ पे मल्टीप्लाई होता है डिनोमिनेटर में आके डिवाइड हो जाएगा। अब आपको ये चीज़ अच्छे से पता है कि जो हमारा एरिया होता है in terms of metre square होता है, जबकि लेंथ जो होती है वो मीटर्स होती है। और अगर मैं इनके यूनिट्स को फाइंड करना चाहूँ, मीटर स्क्वायर न्यूमरेटर में हो और मीटर डिनोमिनेटर में हो, तो वो आपस में कैंसिल होकर हमारे पास ओहम्स मीटर रह जाएंगे। और हमारे पास यूनिट ऑफ स्पेसिफिक रेजिस्टेंस जो होता है वो ओहम्स मीटर के इक्वल होता है। और हमारे पास ये वन ओहम मीटर कब होते हैं कि जब हमारे पास उस कंडक्टर की लेंथ वन मीटर हो और उसका जो एरिया है वो भी वन मीटर स्क्वायर हो। तो ये था हमारा टॉपिक जिसमें हमने देखा कि किस तरह हमारे पास रेजिस्टेंस को बाकी फैक्टर्स अफेक्ट कर रहे होते हैं, जिसमें हमारे पास लेंथ, एरिया दोनों इंक्लूडेड थे। तो अगर आपके पास पेपर में एक क्वेश्चन आए तो आपने स्पेसिफिक रेजिस्टेंस की डेरिवेशन सॉल्व करने के बाद इसका फार्मूला निकालना है और उसको आपने इस तरह डिफाइन कर देना और बताना है कि इसकी यूनिट जो हमारे पास ओहम्स मीटर होते हैं।